ऐसे समय में जब अमेरिकी राष्ट्रपति Donald Trump ने तकरीबन सभी देशों के साथ व्यापार युद्ध की घोषणा कर दी है, अगले पखवाड़े में भारत और अमेरिकी अधिकारी अपने द्विपक्षीय संबंधों के भविष्य की रूपरेखा खींचेंगे। भारत जहां अपनी तरफ से अमेरिका से आयात के लिए अपने दरवाजे खोलने की पेशकश करेगा, तो वहीं अमेरिका से आतंकवाद सहित अन्य रणनीतिक मसलों पर समर्थन की मांग भी करेगा।
भारत और अमेरिका के बीच संतुलन और एकमत तैयार करने के लिए 24 जून से 6 जुलाई का समय काफी अहम है। 24 जून को अमेरिका के assistant trade representative Mark Linscott Delhi में भारतीय अधिकारियों के साथ व्यापार घाटे को दूर करने के तरीकों पर बात करेंगे। भारत अपनी तरफ से अमेरिका से 1000 नागरिक विमानों को खरीदने की पेशकश करेगा। इसके अलावा भारत अमेरिका से तेल खरीद को बढ़ाने का भी आश्वासन देगा। इससे भारत के साथ अमेरिका के 24 अरब डॉलर के व्यापारिक घाटे को पूरी होने में कोई खास दिक्कत नहीं होगी। इसके पहले वाणिज्य मंत्री Suresh Prabhu 10 से 12 जून के बीच अमेरिका में थे, जहां उन्होंने अमेरिकी वाणिज्य मंत्री विल्बर रॉस के साथ विस्तार में बात की थी।
On the other hand, you also have a situation where the US is becoming more insular in the economic sphere. Its economic policies are impacting not just India, but a lot of other allies are also uncomfortable with some of the Trump administration's economic policies. Now we have to, uh, you know, navigate the situation, and uh, there is no perfect world as such, but we shouldn't complain about the increasing uh, strategic convergence, and uh, I, this is bound to grow, whether it is the Indo-Pacific, even to some extent in South Asia also the line which the Trump administration has taken is uh, favorable to India.
अगले सप्ताह 27-28 जून को अमेरिकी राष्ट्रपति Donald Trump के खास दूत के रूप में निकी हेली भी दिल्ली पहुंचेंगी। वे संयुक्त राष्ट्र में अमेरिका की स्थायी प्रतिनिधि भी हैं। अपनी यात्रा के दौरान वे विदेश मंत्री Sushma Swaraj, राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार अजीत डोभाल, विदेश सचिव विजय गोखले के साथ विमर्श के बाद प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से भी मिलेंगी। सूत्रों के मुताबिक वो ईरान, रूस और हिंद प्रशांत की स्थिति के बारे में विमर्श करेंगी।
You know, you just had this, uh, uh, the meeting between President Donald Trump and the North Korean president, events as such in the Indo-Pacific. Over the last year, I think a lot of important developments have taken place in the context of the Indo-Pacific. Uh, the US has categorically said that India is a key player in the Indo-Pacific, much to the chagrin of the Chinese, right? So I think the, there'll be, and as far as the defense meeting is concerned, and we could deepen the strategic partnership from the LEMOA, we could move on There is, you know, sort of there's talk about moving ahead. So I think the, the sky is the limit.
Nikki Haley की यात्रा खत्म होते ही विदेश मंत्री Sushma Swaraj और रक्षा मंत्री Nirmala Sitharaman Washington डीसी जाएँगी, जहाँ वे भारत और अमेरिका के बीच पहली टू प्लस टू की बातचीत में भाग लेंगी। इस बातचीत में दोनों देशों के विदेश और रक्षा मंत्री संयुक्त रूप से द्विपक्षीय हितों पर चर्चा करेंगे। भारत अपनी तरफ से रूस और ईरान के बारे में अपनी रणनीति के बारे में अमेरिकी मंत्रियों को समझाएगा और अमेरिका से भारत को किसी भी तरह के प्रतिबंध से बाहर रखने की सलाह देगा। मंत्री स्तर पर भारत की किसी देश के साथ ये पहली टू प्लस टू बैठक है, जिसमें विदेश मंत्री Sushma Swaraj और रक्षा मंत्री Nirmala Sitharaman ये समझाएँगी किस तरह से भारत की रणनीति अमेरिकी हितों के अनुकूल है।
रणनीतिक और राजनीतिक कारणों की वजह से भारत और अमेरिका के संबंध विकसित तो हो रहे हैं, लेकिन कई बार आर्थिक मसलों पे अड़चनें आ रही हैं। प्रयास यह हो रहा है कि रणनीतिक, राजनीतिक और आर्थिक मसलों पे एक राय बनाई जाए ताकि दुनिया के सबसे पुराने और दुनिया के सबसे बड़े लोकतंत्रों के बीच एक सर्वांगीण संबंध विकसित हो सके। Rajya Sabha टेलीविज़न के लिए कैमरा पर्सन अरविंद के साथ दिल्ली से अखिलेश सुमन।